Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Dry eyes के बारे में। Dry eyes के कारण क्या होते हैं, इसके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं, इसका मैनेजमेंट और इसका homeopathic treatment क्या होता है, पूरी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे Dry eyes के बारे में। तो फ्रेंड्स, पहले हम बात करेंगे कि जो Dry eyes होता है, ये समस्या होती क्या है। Dry eyes, जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि आंखों में सूखापन। तो अगर हमारे आंखों में आंसू कम बन रहे हैं या आंसू जल्दी से इवेपोरेट हो जा रहे हैं तो उसके कारण जो भी सिम्टम्स आते हैं उसको हम Dry eyes बोलते हैं। Dry eyes दो तरह की होती है, एक प्राइमरी और दूसरी सेकेंडरी। प्राइमरी मतलब आपकी आंखों में ही कोई कारण बन रहा है जिसके कारण आपको Dry eyes की प्रॉब्लम हो रही है। सेकेंडरी मतलब अगर शरीर में किसी और समस्या के कारण आंखों में सूखापन आ गया है तो उसको हम सेकेंडरी बोलते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि जो भी प्रॉब्लम होती है Dry eyes में क्या-क्या देखने को मिलती है। पहला इंपॉर्टेंट सिम्टम ये होता है कि आपको आंखों में हमेशा एक रूखापन, एक सूखापन जैसा महसूस होता है। आपकी आंखों में टीयर्स की कमी हो जाती है। आंखों में हमेशा ऐसे लगता है कि जैसे बालू या रेत जैसा कुछ आ, आ गया है और बार-बार आपको आंखों को मसलने का मन करता है। इसके अलावा आंखों में कई बार लाली आ जाती है, क्योंकि जब आपको मसलते हैं तो आंखों में रेडनेस आ जाती है और आंखों में जो फाइन जो कैपिलरीज होती है वो भी आपको दिखने लगती हैं। आपकी आंखें लाइट के लिए बहुत सेंसिटिव हो जाती हैं। आंखों, जब आप आंखों से डायरेक्टली लाइट को देखते हैं तो बिल्कुल एक दर्द सा होता है आप, आपकी आंखों में, that is photophobia आपको हो जाता है। इसके कारण बहुत सारे लोगों में ब्लर्ड विजन की समस्या भी देखी जाती है, आंखों में धुंधलापन भी आने लगता है। तो ये सारे जो एक सिम्टम्स होते हैं वो Dry eyes में देखे जाते हैं। अब हम बात करते हैं कारणों की, Dry eyes होने के कारण क्या हैं। तो फ्रेंड्स, क्योंकि ये समस्या ज़्यादातर महिलाओं में देखी जाती है तो एक बहुत बड़ा रीज़न जो बताया जाता है वो है मीनोपॉज, यानी एक ऐसी अवस्था जिसमें शरीर से ईस्ट्रोजन हार्मोन ख़त्म हो जाता है और उसके बाद जो भी सिम्टम्स आते हैं वो मीनोपॉज के होते हैं। तो मीनोपॉज के बाद फीमेल्स के अंदर Dry eyes ज़्यादा देखी जाती है। इसके अलावा एज के साथ भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है। जो बढ़ती उम्र में जो महिलाएं होती हैं, जो पुरुष होते हैं, उनके अंदर भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है। तीसरा सबसे बड़ा रीजन जो देखा जाता है वो है विटामिन ए की डिफिशियंसी। अगर खाने में विटामिन ए कम है, आपका जो इनपुट हो रहा है वो बहुत कम हो रहा है विटामिन ए का, तो उनके केसेस में भी Dry eyes देखी जाती है। और ये मेनली होता है बच्चों में। बच्चों के अंदर विटामिन ए की डोजेस दी जाती हैं, उनको आप बूस्टर डोजेस भी होती हैं तो वो दी जाती है, लेकिन जिन लोगों को ये नहीं मिली हुई है उनके अंदर Dry eyes देखी जाती है, या जिनकी डाइट में विटामिन ए बहुत कम है तो उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है।
इसके अलावा जो Dry eyes की समस्या होती है, जो लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देते हैं आँखों पे, लगातार कंप्यूटर पे, मोबाइल पे काम करते हैं, क्योंकि उसके दौरान जो आपकी आँखें होती हैं वो ब्लिंक नहीं करती हैं। लगातार आप किसी चीज़ को स्टेयर कर रहे होते हैं, लगातार उसको पढ़ रहे होते हैं, इवन आपको ब्लिंक करने का भी टाइम नहीं होता है। और जितना ही कम आप ब्लिंक करेंगे उतना ही कम आपकी आंखों में जो टीयर होता है वो लुब्रिकेट कर पाएगा आपकी आंखों को, क्योंकि जो टीयर ग्लैंड्स होते हैं वो हमारी आंखों के पलकों में ही होते हैं। इसके अलावा जो प्रॉब्लम देखी जाती है, जो लोग कॉन्टैक्ट लेंसेज यूज़ करते हैं उनके अंदर भी ये प्रॉब्लम देखी जाती है, या जो लोग बहुत लंबे समय से किसी भी तरह की मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो डायबिटीज़ के लिए यूज़ कर रहे हों या थायराइड के इशू के लिए यूज़ कर रहे हों, तो उनके अंदर भी Dry eyes की समस्या देखी जाती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न यहाँ पर मैं बताना चाहती हूँ, वो है सिस्टेमिक रीज़न, जिसके कारण भी आपकी आंखों में Dry eyes की समस्या हो सकती है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जैसे कि जॉगन सिंड्रोम या लूपस। तो ये दो ऐसी प्रॉब्लम्स होती है जिसमें आपके शरीर के ग्लैंड्स अफेक्टेड होने लगते हैं, तो उसके कारण आपको Dry eyes की प्रॉब्लम हो सकती है। तो Dry eyes की प्रॉब्लम अगर इस टाइप की हो रही है तो उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी Dry eyes. अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स, पैथोलॉजी क्या होती है Dry eyes की, आपको होती क्यों है Dry eyes. तो फ्रेंड्स, Dry eyes मतलब हमारे आंखों में जो, जो टीयर्स की कमी होती है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो हमारे आंसू होते हैं उसके तीन लेयर्स होते हैं। सबसे जो पहला लेयर होता है, बाहरी जो लेयर होता है वो लिपिड लेयर होता है, जिसको मीबोमियन ग्लैंड बनाता है। उसके बाद आ जाता है एक्वस लेयर, जिसको हमारा टीयर ग्लैंड बनाता है, यानी कि लक्राइमल ग्लैंड बनाता है। और इसके अलावा एक लेयर आता है म्यूसिन का, जिसको गॉबलेट सेल्स बनाते हैं। अगर हम लोकेशन की बात करें तो जो लक्राइमल ग्लैंड्स होते हैं हमारी आंखों के बाहरी हिस्से में होते हैं, यहाँ पर होते हैं लक्राइमल ग्लैंड्स। और जो, जो मीबोमियन ग्लैंड होते हैं वो हमारी पलकों में होते हैं। ये आई लाइंस जो हमारी होती है जिसपे हम काजल लगाते हैं उस लाइन में होते हैं मीबोमियन ग्लैंड्स। तो ये आंसू बनने के बाद यहाँ पर लक्राइमल सैक में आके इकट्ठे हो जाते हैं और जब भी ज़रूरत पड़ती है वो रिलीज़ होते रहते हैं और इनका काम हमारी आंखों को लुब्रिकेशन देने का होता है। तो कई बार ऐसा होता है कि जब आप अपनी आंखों को ऐसे मलते हैं तो आपके नाक में भी पानी आ जाता है, क्योंकि जो सैक होता है यहाँ पे रहता है, मतलब आंसू यहाँ पे बनेंगे और यहाँ पर आकर के इकट्ठे हो जाते हैं। तो अगर हम इसके डायग्नोसिस की बात करें कि किन लोगों को, अगर आपको Dry eyes के लगता है कि आपको हो सकता है, तो आपको क्या करना है, सिंपली अपनी ये फिंगर्स लेनी है, इंडेक्स फिंगर, और यहाँ से ऐसे आकर के अपनी आंखों को रब करना है। अगर आंखों को रब करने के बाद भी आपकी फिंगर्स में आंसू नहीं आते हैं या आपकी आंखों में नमी नहीं आती है, मतलब यह है कि आपको Dry eyes है। इसके अलावा जो अगर हम बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो मैनेजमेंट में इसका सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न रहता है कि हमें रीज़न, हमें कॉज को फाइंड करना है कि किस कारण से आपको Dry eyes की प्रॉब्लम हो रही है। अगर मीनोपॉजल Dry eyes हो रही है तो उसका ट्रीटमेंट अलग रहेगा। अगर आपको एज रिलेटेड Dry eyes हो रही है तो उसका ट्रीटमेंट अलग रहेगा। अगर आपको ऑटो इम्यून डिसऑर्डर के कारण Dry eyes रहेगा तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का ट्रीटमेंट रहेगा।
तो फ्रेंड्स, आपको सबसे इंपॉर्टेंट करना क्या है कि अगर आपको विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो रही है तो विटामिन ए वाली चीज़ें आपको सबको खानी है, जैसे कैरेट है, पपाया है या मैंगो है, जो भी सीजनल फल होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको खाने हैं। स्पेशली येलो फ्रूट्स जितने भी होते हैं उसमें विटामिन ए अच्छी क्वांटिटी में मिलता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको करना है कि आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स लेने हैं। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उनके ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पूरे हो ही जाते हैं, लेकिन जो लोग वेजिटेरियन हैं उनको कम सोर्सेस मिलते हैं जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं। तो अगर आपको Dry eyes की प्रॉब्लम है तो एक अखरोट या एक चम्मच अलसी किसी भी फॉर्म में आपको लेना ज़रूर है। इसके अलावा आपको आंखों को ज़्यादा से ज़्यादा ब्लिंक करना है। अगर आप एक लैपटॉप पे काम करने वाले हैं, आपका डेस्क जॉब है, अब वहाँ पर बैठ के आप काम करते हैं, तो काम करते हुए भी अपनी आंखों को वॉलेंटरली जानबूझ करके अपनी पलकों को बार बार ब्लिंक करना है, तो इससे भी आपको आराम मिलता है, इससे भी Dry eyes में आराम मिलता है। इसके अलावा अपने फिंगर से जो अपर आईलिड होती है उसको लेकर के धीरे धीरे करके मसाज करना है। इससे भी जो आपके ग्लैंड्स होते हैं, जो मीबोमियन ग्लैंड होता है वो स्टिमुलेट होता है और वो लेयर बनाता है आपकी आंसू के ऊपर। तो मीबोमियन ग्लैंड जो फैट का लेयर अगर बना देगा तब वो आंसू आपके जल्दी से इवेपोरेट नहीं होंगे। तो मीबोमियन ग्लैंड को स्टिमुलेट करने के लिए आपकी आंखों को मसाज करनी है। इसके अलावा एक चीज़ आजकल आ रही है वो है पैड। हीटिंग पैड्स आते हैं, आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं। अगर आपको Dry eyes की प्रॉब्लम हो रही है तो उन हीटिंग पैड्स को लेकर के अपनी आंखों पर रखेंगे तो उस हीट से, क्योंकि वो लिपिड बनाता है मीबोमियन ग्लैंड, तो जो हीट से वो लिपिड्स जो है हीटअप होते हैं और स्प्रेड करते हैं, तो इससे भी आपको आराम मिलता है। इसके अलावा अपनी आंखों को प्रोटेक्ट करना भी बहुत ज़रूरी है। जब आप हवा में निकलते हैं, तेज़ हवा में निकलते हैं या धूप में निकलते हैं तो डायरेक्टली उनको फेस करने से आप बचें। आपको चश्मा जो सनग्लासेस होते हैं वो ज़रूर यूज़ करना है और साथ में हैट भी यूज़ करना है जो कि अच्छी खासी डिस्टेंस पे हो, जैसे आंखों पे आपकी डायरेक्ट रोशनी या डायरेक्ट हवा नहीं आए। तो फ्रेंड्स, इन बातों को आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं इसके एलोपैथिक ट्रीटमेंट की। तो जिसका एलोपैथिक ट्रीटमेंट होता है वहाँ पर कुछ कॉर्टिसोन बेस्ड मेडिसिन होती हैं जो कि आई ड्रॉप्स के फॉर्म में आती हैं, वो आपको डालने के लिए दिया जाता है। लेकिन ये एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं होता है। कई बार इसकी सर्जरी के लिए भी एडवाइस किया जाता है। अगर आपको लंबे समय तक परेशानी बनी हुई है तो सर्जरी करके जो ग्लैंड होता है उसकी जो डिस्चार्ज होता है, मतलब जल्दी से वो आपकी आंखों से बाहर नहीं जाए, उसको रोकने के लिए इसकी सर्जरी होती है। लेकिन homeopathic treatment की बात करें तो होम्योपैथी हमेशा रीज़न पे जाती है, कॉज पे जाती है, क्या कारण है जिसके कारण आपको Dry eyes हो रहा है और उसके हिसाब से ही आपको ट्रीटमेंट दिया जाता है। यहाँ पर मैं कुछ फ्रंट लाइन होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करूंगी जिसको आप ले सकते हैं अगर आपको शॉर्ट टर्म से Dry eyes की प्रॉब्लम हो रही है। अगर आपको सिस्टेमिक यानी सेकेंडरी Dry eyes की प्रॉब्लम हो रही है, मतलब किसी और बीमारी के कारण आपको Dry eyes की प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए पूरी तरह से आपका केस टेकिंग करना और उसके हिसाब से ही आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन देना ही ज़रूरी होगा।
तो मैं यहाँ पे कुछ मेडिसिन के बारे में बता देती हूँ जिसको आप ले सकते हैं। पहली मेडिसिन की बात करते हैं। पहली मेडिसिन है एकोनाइट। एकोनाइट वहाँ पर इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जहाँ पर आपको एक ब्रिक लाइक सेंसेशन लगता है, आंखों में सैंड लाइक सेंसेशन लगता है और स्पेशली अगर ठंडी हवा में निकल गए आप, आंखों पे डायरेक्ट हवा लगी, उसके बाद आंखों में एकदम लाली सी आ जाती है, तो ऐसे केसेस में आपको एकोनाइट लेनी है। एकोनाइट को लोअर पोटेंसी में लेना है, थर्टी पोटेंसी ठीक रहेगी। तो थर्टी पोटेंसी में आपको दो दो तीन तीन बूंदे दिन में तीन बार इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है बेलाडोना। बेलाडोना आपको तब लेना है जब आप में आंखों में लाली के साथ साथ में पेन भी बहुत ज़्यादा रहता हो, पेशेंट आंख को ढक करके रखना चाहता हो और ऐसे चुभने जैसा पेन अगर उसको लगता है, तब उस केस में आपको बेलाडोना लेनी है। बेलाडोना को भी आपको थर्टी पोटेंसी में ही लेना है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है रूटा। तो फ्रेंड्स, रूटा एक फेमस मेडिसिन है आंखों के लिए। जब आप आंखों को ओवर यूज़ करते हैं, चाहे भी कोई भी काम करने के लिए आप लगातार ध्यान केंद्रित करके अगर किसी काम को करते हैं, उसके बाद आंखों में Dry eyes की प्रॉब्लम होने लगती है, तब इसको हम दे सकते हैं। बहुत सारे लोग जैसे टेलर है या जो लोग बहुत बारीक काम करते हैं जिसमें आंखों को लगातार देखना है और ब्लिंक करने का बिल्कुल टाइम नहीं रहता है, जो लोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, जो लोग डेस्कटॉप पे काम करते हैं या जो लोग लगातार कुछ ऐसा काम करते हैं जिसमें आंखें का ब्लिंकिंग रेट बहुत कम हो जाता है, तो उनके केसेस में हम इसको दे सकते हैं। तो इनको रूटा को हम थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट मेडिसिन है natrum mur. Natrum mur उन बच्चों के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है जो लोग लगातार पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई करने के टाइम पे उनको Dry eyes की प्रॉब्लम होने लगती है। Dry eyes की प्रॉब्लम के साथ साथ उनको हेडेक का इशू आता है। ऐसे लोग जब आंखों ऐसे लोग जब धूप में जाते हैं, सन में जाते हैं, सनलाइट में जाते हैं, तो उनको बहुत फोटोफोबिया सा फील होता है, आंखों में से धम धम सा दर्द जैसा लगता है। तो उन केसेस में हम दे सकते हैं जब बच्चों के केसेस में या स्टूडेंट्स के केसेस में बहुत ज़्यादा स्टडी वर्क रहता है, उसके साथ में इनको Dry eyes की प्रॉब्लम होती है, तो natrum mur को भी हम थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। इसके अलावा एक मेडिसिन की बात करूंगी, वो है सल्फर। सल्फर को तब देना है जब आपकी आंखों में हमेशा एक बर्निंग सेंसेशन सा लगता हो, हमेशा एक जलन जैसा लगता हो कि हमेशा मुझे आंखों में कुछ जल रहा हो और मैं आंखों को रब करता रहूँ, ऐसी फीलिंग अगर आती है तो उसमें हम सल्फर देते हैं। ये जो मैंने मेडिसिन बताई हैं ये आपको तब लेनी है जब आपकी आंखों में ही कोई परेशानी हो रही है, आंखों के कारण, मतलब प्राइमरी ड्राई आई अगर आपको हो रही है तब आप इन मेडिसिन को ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको किसी दूसरे रीज़न से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है तब आपका पूरा केस टेकिंग करना ज़रूरी होगा, तभी कोई इफेक्टिव मेडिसिन दी जा सकती है। तो फ्रेंड्स, एक और इंपॉर्टेंट मेडिसिन है सिनेगा। सिनेगा का मदर टिंचर। अगर आपको ड्राई आई की प्रॉब्लम हो रही है, चाहे वो प्राइमरी है चाहे वो सेकेंडरी है, आप सिनेगा को ले सकते हैं और सिनेगा को आपको मदर टिंचर फॉर्म में लेना है। ये ना सिर्फ आपकी Dry eyes की प्रॉब्लम को ठीक करता है बल्कि आपकी विजन संबंधी जो भी प्रॉब्लम्स है उसको ठीक करता है। तो सिनेगा को लेने का तरीका रहेगा कि आपको थोड़े से पानी में डाल करके इसको दस दस बूंदे दिन में दो बार तीन बार डिपेंडिंग अपॉन your situation आप इसको ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी Dry eyes के बारे में और इसके homeopathic treatment के बारे में। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपके साथ शेयर किया आपको पसंद आई होगी। Wishing a very good health. Thanks for watching.